अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं हीना फरीदी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल HeenaHealth. क्या आप भी 15 दिन में प्रेग्नेंट होने के बारे में सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी हर्बल टी शेयर करने वाली हूं जो मात्र 15 दिनों के अंदर आपकी बॉडी को प्रेग्नेंट होने के लिए तैयार करती है। अगर आप भी बहुत सालों से ट्राई कर रहे हैं बच्चा कंसीव करने के लिए लेकिन बच्चा रुकता नहीं है, या डॉक्टर्स के क्लिनिक के धक्के खा के थक चुके हैं, महंगी महंगी मेडिसिन्स भी आप पर काम नहीं कर रही हैं, या आई यू आई आई वी एफ जैसे महंगे महंगे ट्रीटमेंट भी फेल हो चुके हैं, तो आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं। क्योंकि HeenaHealth चैनल से अब तक 5 लाख से ऊपर महिलाओं ने नेचुरल PREGNANCY कंसीव की है, इवन आई यू आई आई वी एफ फेल होने के बाद भी। बहुत सी महिलाओं ने तो 42 से 45 की उम्र में भी कंसीव किया है। तो नेचुरल प्रेग्नेंट होना संभव है हर एक कंडीशन में। आपको हम वीडियोस के अंदर यही बताते हैं कि कैसे आप अपने रूट कॉज को पकड़ के नेचुरल तरीके से बिना आई यू आई और आई वी एफ के गर्भ धारण कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ जो शेयर करने वाली हूँ नॉलेज, वो फॉलो करके आप भी प्रेग्नेंट हो सकते हैं। तो चलिए without wasting any time video को शुरू करते हैं। आज इस वीडियो के अंदर मैं जिस हर्बल टी के बारे में बात करने वाली हूँ उसका नाम है अश्वगंधा टी। अश्वगंधा की जो चाय है वो काफ़ी बेनिफिशियल है मेनली फीमेल्स के लिए, क्योंकि ये आपके हॉर्मोन्स को बैलेंस करती है, आपके पीरियड्स को रेगुलर करती है, पीएमएस के सिम्टम्स को कम कर देती है। जिन भी महिलाओं को पीरियड आने से पहले PREGNANCY के सिम्टम्स दिखते हैं बट PREGNANCY नहीं होती, इसको पीएमएस के सिम्टम कहते हैं। ये पीएमएस के सिम्टम्स को कम करती है, आपकी सेक्सुअल लाइफ को और बेटर करती है, आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को यानी गर्भाशय को मजबूत करती है, मेनोपॉज के सिम्टम्स को कम कर देती है, आपके मेंटल और फिजिकल हेल्थ को भी इम्प्रूव करती है। बहुत सी महिलाएं तो सिर्फ स्ट्रेस लेने के कारण प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही, सिर्फ दिन रात यही सोचती हैं कि PREGNANCY कब कंसीव होगी, कब हम अपने घर वालों को गुड न्यूज़ देंगे। ये स्ट्रेस के कारण उनके दूसरे हार्मोन्स डिस्टर्ब हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाती। तो आपके हार्मोन्स बैलेंस करने के लिए, आपके फिजिकल और मेंटल हेल्थ को अच्छा रखने के लिए अश्वगंधा ही आपको मदद करता है। ये अश्वगंधा टी आप अपने घर में बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए आपको अश्वगंधा का पाउडर लगेगा। अश्वगंधा का पाउडर आपको किसी भी आयुर्वेदिक शॉप पे इजीली मिल जाएगा। आप हमसे भी खरीद सकते हैं। आपके ऊपर स्क्रीन पे नंबर शेयर हो रहा है, इस नंबर पे भी व्हाट्सअप करके आप अपना अश्वगंधा ऑर्डर कर सकते हैं।
एक कप गुनगुने पानी के अंदर एक छोटा चम्मच अश्वगंधा का मिक्स करके आपको दिन में एक बार लेना होता है, रात के खाने के आधे घंटे बाद। सिर्फ दिन में एक बार आप ये पीरियड के पहले दिन से पंद्रह दिन तक ले सकते हैं। ये उन फीमेल्स के लिए है जो जॉब करती हैं या ज़्यादा समय नहीं मिलता है कोई होम रेमेडी फॉलो करने के लिए, तो आप पंद्रह दिन इस्तेमाल करके छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास समय है और आप अपनी हेल्थ को और अच्छी तरीके से इम्प्रूव करना चाहते हैं तो मैं आपको एडवाइस करूंगी कि अश्वगंधा के इतने बेनिफिट्स हैं तो आप इसको पूरे महीने इस्तेमाल करें, पीरियड के पहले दिन से आखिरी दिन तक, जब तक आपको गर्भ नहीं रुक जाता। बेटर रिजल्ट के लिए आप दो से तीन महीने आराम से यूज़ कर सकते हैं। अगर आप किसी डॉक्टर का ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो आप उस डॉक्टर के ट्रीटमेंट के साथ भी अश्वगंधा ले सकते हैं। अश्वगंधा के जितने बेनिफिट है उसके कुछ कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं। आपको ये पता होना चाहिए कि अश्वगंधा किन कंडीशन में नहीं लिया जाता। जिनको थायराइड का प्रॉब्लम है या थायराइड डिसऑर्डर है, अश्वगंधा वो बिल्कुल नहीं लेंगे। जिनको ऑटो इम्यून डिजीज़ है वो भी अश्वगंधा नहीं लेंगे। PREGNANCY के दौरान और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स भी अश्वगंधा नहीं लेंगे। अगर आपको नींद ना आने की प्रॉब्लम है तो भी आप अश्वगंधा नहीं लेंगे। अगर आपको स्टमक अल्सर है तो अश्वगंधा बिल्कुल ना लें। अगर आपको फीवर या किसी एलर्जी या रिएक्शन का प्रॉब्लम है बॉडी में तो भी अश्वगंधा बिल्कुल भी ना लें। अश्वगंधा आपके ब्लड शुगर को कम कर देता है, तो अगर आपको ब्लड शुगर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या आपकी कोई मेडिकेशन चल रही है, उस कंडीशन में भी अश्वगंधा स्किप कर दे। अगर आपकी कोई हाल ही में सर्जरी हुई है या सर्जरी के लिए आप जा रहे हो तो भी अश्वगंधा अवॉइड करिए। अश्वगंधा बहुत कम क्वांटिटी में लेने से आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी में लेने से इन कंडीशन में आपको ज़रूर कोई साइड इफ़ेक्ट दिख सकते हैं, इसलिए एहतियात बरत के ही अश्वगंधा का इस्तेमाल करें। अब बहुत से हमारे जो पेशेंट हैं जो अभी ऑलरेडी हमसे ट्रीटमेंट ले रहे हैं उनके भी क्वेश्चन होंगे, क्योंकि जब भी वो कोई यूट्यूब पे होम रेमेडी देखते हैं तो उनके मन में ये क्वेश्चन ज़रूर आता है कि क्या हम इसे ट्राई कर सकते हैं। तो अश्वगंधा आपको लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको जो फर्टिलिटी किट, फर्टिलिटी ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया गया है उसमें ऑलरेडी अश्वगंधा थोड़ी अमाउंट में दिया गया है, तो आप उसको ले सकते हैं सेफली, उसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अश्वगंधा अगर किसी को पानी में नहीं लेना है तो आप मिल्क में भी ले सकते हैं, और मिल्क ना पसंद हो तो पानी के साथ भी आप ले सकते हैं। अश्वगंधा सिर्फ दिन में एक बार लीजिए ताकि आपकी फर्टिलिटी बूस्ट हो। ये काफ़ी बेनिफिशियल है फीमेल्स के लिए, और अश्वगंधा का इस्तेमाल करके लाखों महिलाओं ने PREGNANCY भी कंसीव की और बच्चे को भी डिलीवर किया है। तो अगर आप भी जल्दी कंसीव करना चाहते हैं तो अश्वगंधा का इस्तेमाल करें।
और अगर आपको कोई अदर प्रॉब्लम है तो आप हमारे यूट्यूब पे वीडियोस देखकर फॉलो करें और PREGNANCY कंसीव करें। हमने ऐसे 700 से 800 होम रेमेडीज़ शेयर की हैं जिससे महिलाओं ने गर्भ धारण किया है, तो वो वीडियोस देखें। और, और इनफर्टिलिटी जर्नी में मोटिवेट रहने के लिए हमारे यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट से कनेक्ट रहिए और इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट रहिए, क्योंकि हम डेली टेस्टिमनीज भी शेयर करते हैं पेशेंट की जिन्होंने नेचुरल कंसीव किया है। अगर आप भी बहुत समय से ट्राई कर रहे हैं बच्चे के लिए, काफ़ी इलाज करवा लिया है लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हो पा रहा है, तो ऊपर दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप करके भी आप हमसे कंसल्ट कर सकते हैं। इस नंबर पे व्हाट्सएप करिए, आई वांट अपॉइंटमेंट, आगे का प्रोसीजर मेरी टीम आपको गाइड करेगी। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही अपॉइंटमेंट की सुविधा अवेलेबल है। अगर आप ट्रीटमेंट चाहते हैं, नेचुरल तरीके से प्रेग्नेंट होना चाहते हैं, बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं कि फर्टिलिटी किट कैसे लें। फर्टिलिटी किट सिर्फ अंडर कंसल्टेशन दिया जाता है पेशेंट को, उनकी एज, उनकी उम्र और उनकी मेडिकल हेल्थ को देखते हुए। तो अगर आप भी जल्दी कंसीव करना चाहते हैं और अपने लिए कस्टमाइज ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं तो ऊपर दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप करें। और जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हैं W W W dot HeenaHealth dot in. मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।